Welcome to garud institute of excellent education. आज हम 3.4 का जो बचा हुआ पार्ट है वो करेंगे। इससे पहले अगर आई बटन आ रहा होगा जाके ज़रूर देखना वीडियो। इससे पहले वाले जो जितने भी सम्स है, जितने भी कंसेप्ट है, मैंने सब कवर किए हुए हैं उसमें। ओके, जाके ज़रूर देखना। और डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक ज़रूर दिया और प्लेलिस्ट पूरा लगाया हुआ है। अगर पहले से एंड तक देखना चाहते हो, स्क्रैच से देखना चाहते हो तो प्लेलिस्ट देख लो। ओके, और यहाँ पर आ जाओ, अभी जो बचे हुए सम्स है वो करेंगे। देखो अ, पिछले वीडियो में मैंने फिफ्थ तक करवाया था, सिक्स्थ बचा है अपना। सिक्स्थ थोड़ा कंसेप्चुअल है तो मैं थोड़ा बाद में करूँगा। और सेवन्थ और एट्थ जो है 3.4 का circle का, तो वो एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, इसलिए अपन वो पहले करेंगे। देखो अब मैं कंसिडर कर रहा हूँ कि गिवन टू प्रूफ अभी तक तो आता है तुमको लिखना, मैंने प-, पहले ही बताया था। geometry अगर सॉल्व कर रहे हो तो गिवन और टू फाइंड ये तो कंपलसरी लिखना ही है। उसके बाद सोल्यूशन मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ। देखो सेवेंथ का भी सोल्यूशन मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, गिवन टू प्रूफ मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ। क्या गिवन, क्या गिवन में क्या आएगा कि एंगल एन एम एस जो है वो 37 डिग्री है, और सॉरी ई एफ जो है वो 37 डिग्री है आर्क, और एन एस जो एन, एन और एस जो आर्क है वो 125 डिग्री है। और, अ, पूरा एंगल तुमको एन एम एस ढूँढने के लिए बोला है। तो सोल्यूशन क्या है, angle N M S, angle N M S is equals to half of, half of ये, ये दोनों आर्क को अगर तुम प्लस करोगे और उसको हाफ से मल्टीप्लाई करोगे तो एन एम एस मिल जाएगा तुमको। तो क्या arc N S and arc क्या बोलोगे, arc N S plus arc N S plus arc, uh, E F, E F, sorry यहाँ पर माइनस आएगा। जब एक्सटीरियर में, अ, मतलब circle के बाहर जब भी कोई भी दो कॉर्ड कटेगा, दो कॉर्ड इंटरसेक्ट होगा तो माइनस आएगा, और अगर अंदर होगा circle के तो एडिशन आएगा यानी प्लस आएगा। ओके, अब ज़रा देखो, हम्म, एन एम एस है, अब एन एम एस ही ढूंढना है ना अपने को, तो हाफ ऑफ आर्क ये क्या है 125 डिग्री है, तो 125 माइनस ये कितना है 37 है, बराबर ना 37, तो ये कितना हो जाएगा हाफ इंटू, अ, देखो कितना हो जाता है 5, इधर, अ, 1 बचेगा, इधर 15, 5 6 7 ना, फिर 8 यहाँ पर बचा, और फिर, अ, 11 माइनस 3 भी कितना बचा 8 बचा, 88 बचा। तो यहाँ पर अगर हाफ से मल्टीप्लाई करोगे तो 44 बचेगा, बराबर। ये कर लेना तुम, ओके, टू फोर ज़ा एट और टू फोर ज़ा एट, फोर्टी फोर बचेगा, तो क्या आएगा 44 डिग्री। तो एंगल देयरफॉर क्या लिखना, therefore angle N M S is equals to 44 degree. Okay, और यहाँ पर क्या लिख सकते हो कि chords are, chords, chords are intersecting, intersecting Intersecting, intersecting outside the circle, outside the circle. Okay, ये रीज़न है, ये थियरम है एक। ओके, देखो मैंने क्या बोला कि कॉर्ड्स अगर बाहर इंटरसेक्ट हो रही है यानी सर्कल के बाहर, तो जिस दो आर्क से वो, अ, क्या बोलते हैं, जिस दो आर्क पे वो सबटेंडेड है, यानी जो दो आर्क उसके रास्ते में आ रहे हैं उन दोनों को बड़ा आर्क माइनस छोटा आर्क करोगे और हाफ करोगे उसका, तो, अ, तुमको वो वाला एंगल मिल जाएगा। ओके, तो उसी लॉजिक से ये अपन ने, अ, देखा। तो एट्थ वाला, अभी एट्थ वाला भी सेम इसका उल्टा है। अब एट्थ वाला में देखो आर्क ए ई दिया है, फिर arc D C, arc D C अपने को फाइंड आउट करना है और, अ, मेजर एंगल ए बी ई भी दिया हुआ है। तो मैं क्या बोल सकता हूँ, वापस यहाँ पर मैं सोल्यूशन लिख रहा हूँ डायरेक्ट। आई होप वापस मैंने जैसे बोला कि कंसिडर कर रहा हूँ मैं आपको गिवन टू प्रूफ या गिवन टू फाइंड लिखने आ रहा है। रुको अपन मार्कर चेंज कर लेते हैं। हम्म, अब देखो, हम्म, एंगल ए बी ई जो है वो हाफ होगा, वो हाफ होगा ए बी ई जो है वो हाफ होगा A E plus arc A E plus arc D C का, समझा? आर्क डी सी का, ये समझा क्यों? यहाँ पर रीज़न क्या आएगा, क्योंकि chords are, chords are intersecting, intersecting, chords are intersecting in the circle, in the circle, या फिर यहाँ पर इंटरनल वर्ड भी यूज़ कर सकते हो तुम, ओके, इंटरनली या इंटरनल। ओके, तो देखो A B E, A B E देखो कितना है, A B E one zero eight degree है, तो लिख लो one zero eight is equals to half of क्या, measure arc A E, A E तो मुझे मालूम है ना नाइन्टी फाइव डिग्री है, तो मैं नाइन्टी फाइव लिख दे रहा हूँ, प्लस मुझे आर्क डी सी तो ढूंढना है, तो ये मेरे को मालूम नहीं है अभी तक आर्क डी सी, तो ये हाफ में यहाँ ज-, यहाँ पर, अ, डिवाइड में, तो यहाँ पर मल्टीप्लाई में हो जाएगा वो, तो one zero eight multiply by two हो जाएगा, बराबर, और इज इक्वल्स टू क्या बचा यहाँ पर ninety five plus arc D C, बराबर है। ओके, तो वन जीरो एट को मल्टीप्लाई करो टू से, क्या आएगा देखो एट टू ज़ा सिक्सटीन, वन कैरी सिक्स, टू जीरो जीरो प्लस वन वन, टू वन ज़ा टू, टू हंड्रेड एंड सिक्सटीन, और ये प्लस नाइन्टी फाइव है, इक्वल्स टू के ये साइड आएगा तो क्या हो जाएगा minus ninety five is equals to arc D C. ये तो सिंपल कैलकुलेशन है ना, ये तो आता होगा तुमको। ओके, तो ये, ये पूरा मिला के कितना हो जाएगा two hundred and sixteen minus ninety five, ये करो तो क्या होगा देखो ये 216 माइनस नाइन्टी फाइव, तो सिक्स माइनस फाइव वन, अभी वन में से नाइन तो नहीं जा सकता तो one, eleven, eleven minus nine two और वन ट्वेंटी वन, तो कितना आएगा वन ट्वेंटी वन डिग्री। ये समझा क्या? आर्क डी सी तुमको क्या मिला one twenty one, one twenty one degree, समझा? ये दो सिंपल थे, स्ट्रेट फॉरवर्ड, क्या बोलते हैं, फॉर्मूला डालो आंसर निकालो, ये वाले क्वेश्चन थे। ओके, इसलिए मैंने ये पहले ले लिया। इसके बाद एक और सम बचा है वो करेंगे, उसके बाद 3.4 अपना कंप्लीट हो जाएगा। ओके, चैनल पे नए हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना प्लीज़। ओके, notification बेल भी ऑन कर लेना जाके अपडेट्स मिले लगातार। कॉपी कर लो या स्क्रीनशॉट ले लो तो भी चलेगा। चलो आई होप ले लिया होगा, मिटा देते हैं। चलो आओ अभी ये वाला भी सम देख लेते, एकदम ईजी है, देखो बहुत ईजी है। देखो मैं बता देता हूँ, सबसे पहले तुम अपना टेक्स्ट बुक लेके क्वेश्चन पढ़ो ज़रा ध्यान से। अल्टीट्यूड वर्ड इस्तेमाल किया गया है, क्या है? अल्टीट्यूड। अल्टीट्यूड माने क्या होता है? हाइट होता है, और हाइट हमेशा 90 डिग्री पे होता है। तो यहाँ पर 90 डिग्री डायग्राम में भी वो लोग ने शो किया है और वो बहुत इंपॉर्टेंट है 90 डिग्री, उस पर पूरा दोनों प्रूफ डिपेंडेड है। अब देखो मैं सबसे पहले स्टेप में मैं क्या बोल रहा हूँ कि एंगल डब्ल्यू टी पी, ध्यान से देखना, angle W T P is equals to angle W T P और W Z P is equals to W Z P, ये दोनों मिला के मैं 90 डिग्री बोल रहा हूँ। मिला के मीन्स दोनों अलग अलग, पर दोनों 90 90 है। ओके, यहाँ पर मैं क्या बोल रहा हूँ, इसका रीज़न क्या दे रहा हूँ, लीनियर पेयर, लीनियर पेयर, ये पता है लीनियर पेयर क्या होता है? मालूम ही होगा, ऐसा कुछ दिखता है लीनियर पेयर। ये 90 है तो ये भी 90 होगा, ऑब्वियस सी बात है ना, क्योंकि ये, ये पूरा मिला के 180 होता है, तो हाफ 90 है तो हाफ 90 होगा ना, 180 माइनस 90 तो 90 होता है, समझा? ये लीनियर पेयर की वजह से ये, ये, ये एंगल और ये एंगल भी 90 हो गया, कि ये तो था पहले से दिया हुआ, वो दोनों 90 हो गया। अब वो क्यों 90 किया अपन ने, वो सेकंड स्टेप में मालूम पड़ेगा। अब देखो सेकंड स्टेप में मैं क्या क्या बोल रहा हूँ, in quadri, in quadrilateral, in quadrilateral W Z P T, W Z P और टी, डब्ल्यू जेड पी और टी, ओके, उसमें मैं क्या बोल रहा हूँ कि angle W T P, W T P plus angle, angle W T P plus angle W Z P plus angle W Z P. अब ये क्या है, ये मैं बताता हूँ क्या है। ये डब्ल्यू टी पी क्यों मैं ऐड कर रहा हूँ, देखो डब्ल्यू टी पी कितना है, 90 है, प्लस ये कितना है, 90 है, तो दोनों में मिला के कितना है, 180 है। तो इससे क्या कंक्लूड कर सकते हो, As quadrilateral W Z P T, W Z P T has, has the opposite angle, has the sum of opposite angle, sum of opposite angle to be supplementary, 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 thus, supplementary thus, क्या बोल सकते हो? सप्लीमेंट्री होता तो एक प्रॉपर्टी है ना, किसकी प्रॉपर्टी है वो, ये किसकी प्रॉपर्टी है? ऑब्वियसली बात है साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल की है। थस क्या बोल सकते हो तुम? <clears throat> Thus quadrilateral W, W Z P T is equals to cyclic quadrilateral. क्या बोलोगे? Cyclic quadrilateral, okay, cyclic quadrilateral. ये फर्स्ट वाला प्रूफ हो गया तुम्हारा। अब सेकंड वाला देखो, सेकंड वाला ध्यान से देखो, एक बार वापस मार्कर चेंज करते हैं। हम्म। अब देखो सेकंड वाला ध्यान से देखो क्या है। सेकंड वाला क्या प्रूफ करना है कि point X Z T Y ये पूरे कॉन्साइक्लिक है। अब कॉन्साइक्लिक का मतलब पहले जान लो तुम, अगर तुम पहले से मेरे वीडियो देख रहे हो तो तुमको मालूम होगा कि कॉन्साइक्लिक का मतलब होता क्या है, मैंने बताया था। कोई भी अगर एक लाइन है, कोई दो डिस्टिंक्ट पॉइंट है, ओके, दो डिस्टिंक्ट पॉइंट है, कौन से साइड, लाइन की कोई भी एक साइड, या लाइन अगर ऐसी है यानी हॉरिजॉन्टल है तो ऊपर भी चलेंगे पर नीचे भी चलेंगे, पर दोनों एक ही साइड पे होनी चाहिए, और उनसे एक एंगल ऐसा बनना चाहिए जो एक लाइन को दोनों, एक लाइन के दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करता हो, ऐसा कुछ, ओके। और ये जो दो एंगल है जो बन रहे हैं वो दोनों भी इक्वल होने चाहिए, तभी जाके तुम बोलोगे कि ये वाला पॉइंट, यानी समझो ए बी सी और डी मैंने नाम दिया, तो ए बी सी डी जो है चारों पॉइंट क्या होंगे, कॉन्साइक्लिक होंगे। ये है कंसेप्ट। अब उसको एप्लीकेशन में कैसा उतारना है, अब देखो सेकंड देखो क्या दिया है, एज क्या बोल सकते हो तुम, as W sorry X Z और Y, as angle X Z Y is equals to 90 degree and angle X T और वाई, क्या है एक्स टी और वाई, ये भी क्या है 90 डिग्री, बराबर। ये तो दिया हुआ है, इसका रीज़न क्या आएगा, ये दोनों का क्या है गिवन है भाई हमको, तो ये हमने अपने झोले में से नहीं निकाला, ये तो गिवन है, ओके। ये दोनों गिवन है ये मालूम है। अब दोनों एंगल सेम हो गया है और क्या लिख सकते हो, they lie, they lie on one side, on one, on one नहीं लिख सकते, on same, on same side of line, कौन से लाइन के, एक्स वाई लाइन के, of line X Y, okay, of line X Y on two distinct point, distinct point. ये ज़्यादा कुछ नहीं, बस अंग्रेजी में यही लिख रहा हूँ कि भाई एक साइड, एक लाइन के एक साइड पे दो पॉइंट है अलग अलग, उस पर जो एंगल फॉर्म है वो इक्वल है, बस इतना ही लिखा है, पढ़ लो चाहे तो ध्यान से, ओके। ये इतना ही लिखा है, अंग्रेजी में लिखा है बस, ओके। <laughs> ज़्यादा कुछ कॉम्प्लिकेटेड लिखा नहीं है। तो क्या बोल सकते हो, देयरफॉर पॉइंट, देयरफॉर पॉइंट क्या है, पॉइंट कहाँ पर गए, हाँ, X Z T Y, X Z T Y are concyclic, are concyclic. ये रीज़न देना बहुत ज़रूरी है, इसके बिना तुम ये प्रूव नहीं कर सकते, ओके। लास्ट में क्या लिखोगे तुम, हेंस प्रूव्ड। बहुत प्यारा सा स्टेटमेंट, ओके। छाप सकते हो तुम, अगर छापना होगा तो स्क्रीनशॉट भी चलेगा लिया तो, बस रेफरेंस के लिए होना चाहिए और प्रैक्टिस करते रहना प्लीज़, ओके। आई होप कर लिया होगा, चलो मिटा देते हैं। अब देखो दोस्तों 3.4 तो अपना हो गया है, 3.5 बचा है, सर्कल बचा, और लीनियर इक्वेशन मैंने पहले से सीखा हुआ है, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, जाके ज़रूर देखना अगर नहीं देखा है तो। और मैथ्स के साथ तैयारी करना है बोर्ड का तो हमारे चैनल के साथ जुड़ जाओ प्लीज़, हाँ। और जल्द से जल्द हम कोशिश करेंगे कि सब ख़त्म करें और तुम्हारे, अ, रिवीजन करेंगे, ओके। तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना और notification bell please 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 on करना ताकि अपडेट्स एकदम फटाक से आए, ओके। और बस इतना ही कहना था, तो मिलते हैं अगले वीडियो में।